How to fix fast charging not working problem in any Samsung M series. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने डिवाइस पर fast charging not working problem fixed कैसे कर सकते हैं। आप अगर आप दोस्तों आपकी जो डिवाइस है उसमें फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करते हैं, फिर भी दोस्तों यहाँ पे फास्ट चार्जिंग नहीं हो रहा है आपकी डिवाइस, ठीक है, तो कैसे आपको फिक्स करना होगा, क्या प्रॉब्लम हुआ है, तो सब कुछ दोस्तों इस वीडियो पे आपको जानने को मिल जाएगा। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर से देख लेना। जो भी सॉल्यूशन मैं आपको बताऊंगा उसको आप फॉलो कर सकते हैं एंड then आपका जो प्रॉब्लम है यहाँ पे फिक्स्ड हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या है, अगर दोस्तों आपको यहाँ पे इस तरीके का कोई भी इशू, कोई भी प्रॉब्लम आ जाते हैं तो आप हमेशा ये चेक कीजिए कि आपके डिवाइस पे क्या-क्या, अ, यहाँ पे जो ऑप्शंस होते हैं, ठीक है, आपके, अ, नेविगेशन बार, आपके नोटिफिकेशन बार में, तो उनको आप बंद कर दीजिए। जैसे कि यहाँ पे हो गया आपका wifi connection, mobile data, hotspot, ठीक है, लोकेशन। अगर आप दोस्तों ये सब ऑन करके मोबाइल को चार्जिंग करेगा तो आपके डिवाइस में चार्जिंग स्लो डेफिनेटली होगा। और साथ ही साथ में बैकग्राउंड ऐप्स दोस्तों अगर काफ़ी सारे आपने ऑन कर रखा है तो उनको भी क्लोज ज़रूर से कर देना। और दोस्तों अगर आप गेमिंग करते करते गेम, अ, मोबाइल चार्ज करते हैं तो भी दोस्तों आपको यहाँ पे प्रॉब्लम आ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि दोस्तों आप एक तरफ से, अ, एक तरफ से जो है मोबाइल को यूज़ भी करें और चार्जिंग भी कर रहे हैं तो फास्ट चार्जिंग दोस्तों यहाँ पे नहीं हो सकते, ठीक है। कई बार दोस्तों इस तरीके का प्रॉब्लम जो है सामने आया है, तो अगर चार्जिंग करते वक्त आप गेमिंग करते रहते हैं तो आपको दोस्तों वो चीज़ नहीं करना है। अगर आप ऐसा करेगा तो दोस्तों आपकी जो बैटरी है वो डैमेज हो सकते हैं। डैमेज होने के बाद डेफिनेटली ये जो प्रॉब्लम है फिक्स्ड कभी नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ये सब चीज़ें जो है अवॉइड करना होगा। और साथ ही साथ दोस्तों मोबाइल पे देखिए, अगर कोई बैड एप्लीकेशन गलती से भी इंस्टॉल हुआ है, कोई भी एप्लीकेशन जो कि अननोन वेबसाइट से इंस्टॉल किया हुआ है, तो उन वेबसाइट से इंस्टॉल किया हुआ एप्लीकेशन को आप डिलीट कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों वो आपकी डिवाइस के लिए हार्मफुल हो सकते हैं, तो उनको डिलीट करना भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ये सब दोस्तों एक बेसिक सॉल्यूशन ही है जो कि आपको ध्यान पे रखना चाहिए। और दोस्तों यहाँ पर अगर आप चार्जिंग बदल बदल के मोबाइल को चार्ज करते हैं तो भी दोस्तों आपको प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आप अपने मोबाइल चार्जर को बहुत सारे लोगों को शेयर करते हैं तब भी आपको ये प्रॉब्लम होगा। और साथ ही साथ अगर आप ओरिजिनल चार्जर यूज़ नहीं कर रहे तो भी आप प्रॉब्लम फेस कर सकते हैं, ठीक है। तो एक बार दोस्तों मैं आपको सजेस्ट करूँगा ओरिजिनल चार्जर यूज़ करके देखें तो आपका जो प्रॉब्लम है बिल्कुल फिक्स हो जाएगा। और दोस्तों अगर आपने कभी भी ऐसा किया है कि आपने जो चार्जर है, अपना जो चार्जर है उसको बदल के आपने बहुत बार चार्ज किया हुआ है, ठीक है, उसके बाद प्रॉब्लम आना शुरू हो गया, तो यहाँ पे आपकी जो मोबाइल चार्जिंग पिन है वो डैमेज हो चुका है। तो आप किसी भी टेक्नीशियन के पास जाके उसको डायरेक्टली फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। बेहतर ये होगा कि आप सर्विस सेंटर पे जाए, वो फिक्स करके देगा, क्योंकि दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम खुद से भी मैंने देखा हुआ है, ठीक है। चार्जर बदल के यूज़ करने से यहाँ पे जो मोबाइल का पिन होता है चार्जिंग करने वाला वो ख़राब हो जाते हैं, तो उसके बाद प्रॉब्लम शुरू होते हैं, मोबाइल काफ़ी ज़्यादा स्लो चार्जिंग होना शुरू हो जाते हैं। तो आपको वो सब चीज़ें ध्यान पे रखना होता है, ठीक है। तो एक फ़ोन के लिए एक चार्जर आपको यूज़ करना है, एक या फिर दो आप कर सकते हैं। अभी दोस्तों यहाँ पे देखिए आपके जो मोबाइल है उसमें एक सेटिंग रहेगा, तो वो सेटिंग जो है दोस्तों फास्ट चार्जिंग करने के लिए, ठीक है। तो आइए मैं आपको वो भी शो करके बता देता हूँ। तो वो सेटिंग दोस्तों आपको मिलेगा आपके मोबाइल की डिफ़ॉल्ट सेटिंग पे। स्क्रॉल डाउन करके आपको नीचे जाना है बैटरी एंड डिवाइस केयर में। उसके बाद आपको मिलेगा यहाँ पे बैटरी ऑप्शन, बैटरी पर क्लिक करें। और दोस्तों एक चीज़ यहाँ पे ध्यान दीजिए, आपके जो बैटरी है वो है अभी 93% पे, ठीक है। तो ये होना चाहिए 100% पे। 100% करने के लिए आपको ऑप्टिमाइज़ करना होगा, ठीक है, तब जाके 100% हो जाएगा। तो अभी फ़िलहाल दोस्तों यहाँ पे मैं जाता हूँ बैटरी ऑप्शन पे, एंड then दोस्तों यहाँ पे आपको मिलेगा मोर बैटरी सेटिंग्स और फास्ट चार्जिंग को इनेबल कर लीजिए, ठीक है। तो फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करते हैं तो फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन मिलेगा आपको, फास्ट चार्जिंग इनेबल कीजिए एंड then charge करके देखिए, सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम। और साथ ही साथ में दोस्तों आपका सॉफ्टवेयर जो है अगर आपने अपडेट नहीं किया हुआ है तो मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट ज़रूर से करना, ठीक है। मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करके ही यूज़ करें अपने मोबाइल को, क्योंकि दोस्तों इससे जो है आपका स्टेबिलिटी जो मोबाइल का होता है वो बने रहते हैं, ठीक है। क्योंकि दोस्तों कई बार सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं करने की वजह से कई सारे प्रॉब्लम सामने आ जाते हैं, तो आप सॉफ्टवेयर को अपडेट ज़रूर करना। तो दोस्तों चार्जिंग का जो प्रॉब्लम है कुछ इसी तरीके से फिक्स्ड होगा, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों मैंने कुछ आपको सॉल्यूशंस भी बता दिया है, टेक्नीशियन का जो यहाँ पे जो है एडवाइस भी आपको दे दिया है, ठीक है। अगर कुछ प्रॉब्लम्स इस तरीके से होते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं, ये सॉल्यूशंस भी कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक आप ज़रूर से कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।